ECONOMICS VIRTUAL CLASSES में आप सभी का स्वागत है। अर्थशास्त्र में सांख्यिकी अध्याय पाँच से केंद्र प्रवृत्ति की माप के अंतर्गत आज हम समांतर माध्य और उसकी गणना प्रक्रिया के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। समांतर माध्य किसे कहते हैं? इसको हम अंग्रेजी में अर्थमेटिक मीन भी कहते हैं। तो हम सबसे पहले इसकी परिभाषा देखते हैं कि आखिर समांतर माध्य है क्या। तो समांतर माध्य केंद्रीय प्रवृत्ति का सबसे एवं लोकप्रिय माप है। साधारण शब्दों में समंक माला के पदों के जोड़ में उनकी संख्या से भाग देने से जो मूल्य प्राप्त होता है उसे हम समांतर माध्य कहते हैं। इसको हम एक उदाहरण से समझ सकते हैं। यहाँ पे एक उदाहरण दिया हुआ है कि निम्न संख्याओं से समांतर माध्य की गणना करें। तो इसके लिए हम सबसे पहले एक सूत्र का उपयोग करेंगे। तो x बराबर सिग्मा x बटे n। अब हम इसकी टर्म्स को देख लेते हैं कि सिग्मा x किसे बोला जाता है। समंक माला के पदों के जोड़ को सिग्मा x बोला जाता है। N पदों की कुल संख्या और x को समांतर माध्य कहते हैं। अब हम इसकी गणना करते हैं। तो हमने x बराबर जितने भी यहाँ पे पद थे इन सबको हमने यहाँ पे जोड़ा और कुल जो पदों की संख्या है वो यहाँ से लेके यहाँ तक कुल पदों की संख्या 9 है, तो यहाँ पे 9 आ गया। जोड़ने के बाद ऊपर 135 बटे 9 आ गया। अब 9 से हम 135 को भाग करेंगे तो हमारा जो समांतर माध्य है वो 15 निकलेगा, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं। समांतर माध्य के कुछ गुण और कुछ दोष भी होते हैं। तो सबसे पहले हम गुण के बारे में देख लेते हैं। इसका अर्थ एक सामान्य व्यक्ति के लिए समझना बहुत आसान होता है। सामान्य मतलब एक सिंपल व्यक्ति के लिए। इससे प्राप्त आंकड़ों की सहायता से इसकी गणना करना बहुत आसान है। इसे निकालते समय समूह के सभी पदों का प्रयोग होता है। इसके कुछ दोष भी हैं, जैसे समंक माला में समांतर माध्य हो यह आवश्यक नहीं है। समंक माला की आकृति देखकर इसका अनुमान नहीं लगाया जा सकता। समंक माला का कोई भी मूल्य ज्ञात ना होने पर इसकी गणना नहीं की जा सकती है।
अब समांतर माध्य की गणना की जो प्रक्रिया उसे हम यहाँ पे देखेंगे। तो समांतर माध्य की गणना तीन प्रकार से की जा सकती है। पहला आता है तुम्हारा व्यक्तिगत श्रेणी, दूसरा खंडित श्रेणी और तीसरा अवंचित श्रेणी। इन तीन श्रेणी के माध्यम से हम समांतर माध्य की गणना कर सकते हैं। इसके साथ साथ हम पद विचलन रीति का भी उपयोग करके समांतर माध्य निकाल सकते हैं। इसके बाद आता है कि व्यक्तिगत श्रेणी, खंडित, अवंचित और पद विचलन रीति में कौन कौन से समांतर माध्य के सूत्र को प्रयोग होगा। तो इसमें हम जैसे व्यक्तिगत श्रेणी है तो दो रीति का प्रयोग करते हैं, प्रत्यक्ष रीति और लघु रीति। इसी प्रकार खंडित श्रेणी में भी और अवंचित श्रेणी में भी हम इस प्रकार दो रीति का प्रयोग करते हैं। तो इन रीतियों का प्रयोग करने से हमारा जो समांतर माध्य निकलेगा उसकी हम आगे चर्चा करेंगे। तो इसमें आप देख रहे हैं कि x बार को हम समांतर माध्य बोलते हैं, सिग्मा x को पदों का मूल्य का योग, n को बोलते हैं पदों की संख्या, f को बोलते हैं आवर्ती और a को बोलते हैं कल्पित माध्य। तो सबसे पहले हम व्यक्तिगत श्रेणी के माध्यम से समांतर माध्य की गणना करेंगे। तो इसमें एक उदाहरण दिया हुआ है, रोल नंबर एक से लेकर दस तक छात्रों के रोल नंबर दे रखे हैं और उनके द्वारा प्राप्त अंक को हम प्राप्तांक बोलते हैं। इनमें बच्चों ने जो अंक प्राप्त किए। इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात है कि हमें समांतर माध्य प्रत्यक्ष व लघु रीति दोनों के माध्यम से हमें इसमें निकालना है। तो इसके लिए हम सबसे पहले एक टेबल का निर्माण करेंगे। तो हमने यह टेबल का निर्माण किया, एक तरफ हमने रोल नंबर लिख लिए एक से लेकर दस तक और इनका हमने योग करा, एन बराबर टेन आया। उसके बाद प्राप्तांक को हमने x माना है, तो प्राप्तांक पूरे हमने ऊपर से यहाँ से ऊपर से नीचे तक लिखे हैं और ये प्राप्तांक को हम योग करेंगे। तो जैसे दिखाया गया है कि सिग्मा एक्स इसका जो टोटल आएगा वो 220 आएगा। तो हम प्रत्यक्ष विधि में केवल इतने का प्रयोग कर सकते हैं और लघु रीति में हम इसका प्रयोग करेंगे। इसके बाद हम कल्पित माध्य लेंगे। कल्पित माध्य वो संख्या होती है जो हम x सीरीज में कहीं से भी एक संख्या ले सकते हैं और ऐसी संख्या लेंगे जिसको ऊपर की संख्याओं और नीचे की संख्याओं को घटाने में आसानी हो। तो हमने जैसे ये 20 संख्या ले ली है कल्पित माध्य, तो इससे हमें ऊपर की संख्या और नीचे की संख्या घटाने में आसानी होगी। तो हम इसको यहाँ पे लिख देंगे a बराबर ट्वेंटी और इस वाली को जो रो है, इस वाली कॉलम को हम d मान लेंगे।
अब प्राप्तांक x सूची में से ऊपर क्रम एक पर अंकित 30 में से संख्या 20 को घटाएँगे। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं 30 संख्या को हम 20 वाली संख्या से घटाएँगे तो हमारा यहाँ पे जो संख्या आई वो प्लस टेन आई है। जैसे आप यहाँ देख रहे हो प्लस टेन आई है। तो सारी संख्याओं को जो हमने ए ट्वेंटी लिया लगातार घटाते ऊपर से घटाते चले जाएँगे। जो संख्या 20 से बड़ी होगी वो प्लस में आएगी, धनात्मक होगी, और जो संख्या 20 से छोटी होगी वो ऋणात्मक होगी, वो माइनस में होगी। जैसे 20 में से 30 घटाया 10, 20 में से 28 घटाया प्लस 8, 20 में से 32 घटाया प्लस 12। ऐसे ही हम देखेंगे कि माइनस आठ आया, तो माइनस आठ कैसे आया? इस प्रकार सारे प्राप्तांक संख्याओं को कल्पित माध्य से घटाते जाए। और जो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि क्रम संख्या चार में, ये क्रम संख्या चार में आप देख रहे हैं यहाँ पे माइनस आठ आया। तो ये माइनस आठ क्यों आया? क्योंकि हमारी जो बारह की संख्या है वो बीस से कम है। जो संख्या बीस से कम होगी वो ऋणात्मक होगी, उसमें माइनस आएगा। जैसे अठारह, अठारह में से बीस घटाएँगे तो माइनस दो, बीस में से बीस गए शून्य होगा। इसी प्रकार पच्चीस संख्या बड़ी है तो बीस में से पच्चीस घटाएँगे तो प्लस फाइव होगा। ये छोटी है तो माइनस फाइव होगा, ये बड़ी है तो प्लस सिक्स, ये छोटी है तो माइनस सिक्स होगा। इस प्रकार अब हम क्या करेंगे, जितनी हमारी धनात्मक संख्या, पॉजिटिव संख्या, उसको एक तरफ लिख लेंगे, जैसे हमने यहाँ सारा लिखा है, और इसका हम जोड़ कर लेंगे तो ये इकतालीस आया, फोर्टी वन। ऐसी जितनी हमारी ऋणात्मक है, नेगेटिव संख्या, उसको एक तरफ इकट्ठा कर लेंगे कॉलम में, ग्रुप में, और उनको जोड़ेंगे तो वो आएगी माइनस ट्वेंटी वन। एक संख्या हमारी पॉजिटिव धनात्मक इकतालीस आई है और ऋणात्मक इक्कीस आई है। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को घटाएँगे, तो इनको घटाने से इकतालीस माइनस ट्वेंटी वन तो हमारा आ गई संख्या बीस। तो आप देख रहे हैं ये बीस संख्या यहाँ पर आ गई है, इसको हम पॉजिटिव बोलेंगे, ठीक है। अगर हमारा ये माइनस की जगह ये बड़ी संख्या होती तो माइनस में होता, लेकिन माइनस संख्या हमारी पॉजिटिव धनात्मक से कम है तो ये पॉजिटिव में आएगा बीस। अब हमने टेबल तैयार कर लिया है। टेबल तैयार करने के बाद अब हम आ, सूत्र का प्रयोग करेंगे। इसमें प्रत्यक्ष और लघु रीति का सूत्र हम इसमें प्रयोग करेंगे। तो प्रत्यक्ष रीति का सूत्र आप देख रहे हैं यहाँ पर x bar is equal to sigma x बटे एन, ये प्रत्यक्ष रीति का सूत्र है। इसी प्रकार लघु रीति का जो सूत्र है वो सिग्मा एक्स बराबर ए प्लस ई डी बटे एन, जो हमने ई डी लिया था ये, और ए हमने यहाँ पे कल्पित माध्य ले लिया वो ये है बीस। अब हम इनकी टर्म्स को देख लेते हैं। एक्स बार को हम समांतर माध्य बोलेंगे, सिग्मा एक्स को बोलेंगे पदों का योग, एन को पदों की संख्या और ए को बोलेंगे कल्पित माध्य। अब समांतर माध्य हल करेंगे हम सबसे पहले प्रत्यक्ष रीति से। तो इसमें जो हमारे टर्म से सिग्मा एक्स, तो हमारा टोटल आया 220, जो आप यहाँ पे देख रहे हैं ये 220 आया है। और एन हमारी पदों की संख्या है जो यहाँ से लेकर यहाँ तक कितनी आई है 10, तो इसे बोलेंगे पदों की संख्या, ये आई हमारी 10। तो हमने सिग्मा एक्स लिखा और यहाँ पर सिग्मा एक्स में 220 और एन हमारे हो गया 10। अब हम इसको भाग करेंगे, हम इसमें 10 से इसको डायरेक्ट भाग कर सकते हैं, 0 0 काटेंगे तो 22 संख्या आएगी। तो हमारा x जो संख्या है वो 22 आई, इसी को हम समांतर माध्य 22 कहेंगे। अब हम लघु रीति से समांतर माध्य निकालेंगे। अभी हमने प्रत्यक्ष से निकाला था, अब लघु रीति से। तो लघु रीति में आप देख रहे हैं कि इसमें एक थोड़ा सा अंतर आया, इसमें a प्लस सिग्मा डी बटे एन आया। टर्म्स है इसकी, ईडी होगा हमारा 20, एन वही 10 और ए हमने 20 लिया था यहाँ पे, हमने ए यहाँ पे हमारा जो ए है ये 20 20 से हमने संख्या घटाई थी। अब ए की जगह आप देख रहे हैं यहाँ पे 20 आया है, प्लस ईडी 20 बटे 10, तो यहाँ पे 10 से हम 20 को भाग करेंगे तो हमारा 2 आएगा। तो आप देख रहे हैं x is equal to twenty plus two, हमने इस संख्या को इससे भाग करा तो 2 आया और तो 20 प्लस 2 हमारा क्या हो गया 22। तो आप देखेंगे x is equal to बाईस, अर्थात समांतर माध्य हमारा क्या आया 22। तो आप एक चीज को यहाँ पे ध्यान से देख सकते हैं कि लघु रीति हो चाहे आपकी प्रत्यक्ष रीति हो, दोनों से हमारा जो समांतर माध्य है वो एक ही आना चाहिए। जब वो दोनों उत्तर एक ही आएंगे तब हम मानेंगे कि हमारा जो हमने समांतर माध्य निकाला वो एकदम ठीक है। अभी तक आपने व्यक्तिगत श्रेणी के माध्यम से समांतर माध्य की गणना करी। अब हम खंडित श्रेणी के प्रयोग से समांतर माध्य की गणना करते हैं। तो इसका एक उदाहरण ले लेते हैं कि निम्न समंकों में से प्रत्यक्ष व लघु रीति के माध्यम से समांतर माध्य की गणना करें। तो इसमें भी हम प्रत्यक्ष और लघु रीति दोनों का प्रयोग करेंगे। इसमें काल संख्या में शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात दिया हुआ है और यहाँ पे आवर्ती आ गया है, जिसको हम इंग्लिश में फ्रीक्वेंसी कहते हैं। चौदह, इक्कीस, पच्चीस, तैतालीस, फिफ्टी वन, चालीस, थर्टी नाइन, बारह आ गया है। अब आप देख रहे हैं इसमें हमने हरे रंग से प्रत्यक्ष रीति और लाइट ग्रीन से हम लघु रीति दो अलग अलग कॉलम हमने इसमें बना लिए हैं। तो सबसे पहले हम काल संख्या को हम x मान लेते हैं। काल संख्या को हमने x माना और पूरी संख्या हम यहाँ से यहाँ तक उतार लेंगे। ज़ीरो से लेकर सात संख्या तक हमने इसको उतार लिया। इसके बाद आवर्ती फ्रीक्वेंसी, इसको हम f लिखेंगे और जैसे आपने देखा ज़ीरो के आगे चौदह, एक के आगे इक्कीस, इस प्रकार हम इसको पूरा यहाँ पे लिख लेंगे। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसका यहाँ पे हम टोटल कर देंगे पदों को, तो n बराबर 245 हमारी यहाँ पे संख्या आ गई है। इसके बाद अगला कॉलम लेंगे हम XF। XF का मतलब हो गया x और f को गुणा करना आपस में। तो काल संख्या और आवर्ती को हम गुणा करेंगे तो हमारी ये संख्या प्राप्त होगी। ज़ीरो को हम चौदह से गुणा करेंगे तो हमें ये प्राप्त होगा। एक को इक्कीस से गुणा करेंगे तो इक्कीस आएगा। दो को पच्चीस से गुणा करेंगे तो पचास आएगा। ऐसे ही लगातार हम गुणा करते चले जाएँगे तो हमारी संख्या ऊपर से नीचे आती जाएगी और बाद में हम इस सारी संख्या को जोड़ेंगे तो हमारा सिग्मा एक्स एफ बराबर टू नाइन टू टू संख्या हमारी आ जाएगी, नौ सौ बाईस संख्या हमें प्राप्त हो जाएगी। तो इसकी गणना हम प्रत्यक्ष रीति में हम इनका प्रयोग करते हैं और अप्रत्यक्ष जिसको लघु रीति कहते हैं उसके लिए हमें फिर कल्पित माध्य लेना होगा और इसको हम डी बोलेंगे, इस इस कॉलम को हम डी ले लेंगे। तो कल्पित माध्य हम एक्स सीरीज में से लेंगे तो हम कोई बीच की संख्या ले लेंगे, जैसे हमने तीन ले ली बीच की संख्या, क्योंकि इससे हमें ऊपर को घटाना आसान होगा और नीचे को घटाना आसान होगा। अगर हम बड़ी संख्या लेते हैं और ज्यादा छोटी लेते हैं तो हमारी ये संख्या भी छोटी बड़ी आएँगी, इसलिए हम बीच की संख्या लेते हैं। हमने तीन ले लिया है तो तीन से हम तीन से तीन को घटाएँगे तो हमारा शून्य आएगा, तीन से दो को घटाएँगे तो माइनस एक, क्योंकि हमारी तीन से दो वाली संख्या छोटी है। तो जो भी संख्या हमारी कल्पित माध्य से कम होगी वो माइनस में आएगी और कल्पित माध्य से जो बड़ी होगी पॉजिटिव में आएगी। अब तीन में से एक को घटाएँगे तो दो आएगा और तीन में से शून्य को घटाएँगे तो माइनस तीन आएगा। इसी प्रकार तीन से चार को घटाएँगे तो प्लस वन आएगा, क्योंकि ये संख्या हमारी बड़ी थी इसलिए प्लस वन आया। चार तीन से पांच को घटाएँगे तो प्लस टू, तीन में से छह को घटाएँगे तो प्लस तीन और लास्ट में तीन में से सात को घटाएँगे तो प्लस चार हमारी संख्या आ जाएगी। अब हम इसे एफ डी, एफ डी का मतलब फ्रीक्वेंसी को हमें विचलन से जो हमारे संख्या आई है उससे गुणा करेंगे तो एफ और डी, तो एफ हमारी आवर्ती हो गई और डी हमारा विचलन हो गया। इन आपस में गुणा करेंगे तो हमें ये वाली संख्या प्राप्त होगी। तो चौदह में से तीन को हम गुणा करेंगे तो हमें प्राप्त होगा बयालीस। इक्कीस से हम दो को गुणा करेंगे तो माइनस कितना होगा बयालीस। पच्चीस को एक से करेंगे तो माइनस पच्चीस।
तैतालीस को शून्य से गुणा करेंगे तो शून्य आएगा। इस प्रकार इक्यावन को एक से करेंगे तो इक्यावन आएगा, दो को चालीस से करेंगे तो अस्सी आएगा, तीन को थर्टी नाइन से करेंगे तो एक सौ सत्रह और बारह को चार से गुणा करेंगे तो अड़तालीस आएगा। अब हम क्या करेंगे, इन संख्याओं के आधार पर जो लघु रीति है उसका प्रयोग हम करेंगे। तो इसमें जो हमारी 180 संख्या 187 संख्या आई, इसमें हमने माइनस संख्या एक तरफ कर ली और प्लस एक कर ली, उन्हें घटा के जो संख्या प्राप्त आई वो 187 है, जिसको हम बाद में बताएंगे आपको। तो प्रत्यक्ष रीति से हमें सबसे पहले कैसे इसको हल करना है, तो प्रत्यक्ष रीति का जो हमारा सूत्र है ये खंडित श्रेणी में वो है एक्स बार बराबर सिग्मा एक्स एफ बटे एन। तो ये वाली जो हमारी संख्या है, तो ये देखो nine two two sigma X F, X F हमारी नाइन टू टू आई और पदों की संख्या हमारी है 245 ये। तो हम 245 से 922 को अगर हम भाग करेंगे तो हमारा जो संख्या आएगी वो थ्री दशमलव छिहत्तर आएगी। तो समांतर माध्य हमारा हो गया 3.76 और इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं एक्स बार बराबर 3.76। इसके बाद हम लघु रीति का प्रयोग करेंगे। लघु रीति के माध्यम से जो हमारा समांतर माध्य आएगा उसको हम देखो कैसे गणना करते हैं। तो x बार बराबर a plus sigma F D बटे एन, तो इस सूत्र का हम प्रयोग करेंगे लघु रीति में। यहाँ पे a हमारा तीन है जो हमने यहाँ पे लिया था, a पद विचलन जो हमने विचलन लिया था यहाँ पे a कल्पित माध्य a लिया था, तो ये तीन है प्लस 187, ये हमारी जो संख्या आई 187। अब ये कैसे आई ये देखिए, इनको हमने माइनस को एक तरफ ऐड किया तो माइनस एक सौ नौ और प्लस को हमने एक तरफ ऐड किया तो ये आ गया दो सौ छियानवे। अब दो सौ छियानवे को एक सौ नौ से हम घटाएंगे तो हमें ये संख्या प्राप्त होगी 187। तो हमने यहाँ पे लिखा और n हमारा 245 है। अब हम 245 से 187 को क्या करेंगे, भाग देंगे या काटेंगे तो हमारा जो आएगा वो आएगा दशमलव छिहत्तर। यह हमें संख्या प्राप्त हुई। अब दशमलव छिहत्तर को तीन से हम जोड़ेंगे तो हमारे को प्राप्त होगा तीन दशमलव छिहत्तर हमारी संख्या आई। इसको ही हम समांतर माध्य कहेंगे और इसको हम इस तरह लिखेंगे 3.76। तो ये थी खंडित श्रेणी। इसमें एक चीज का ध्यान रखना है कि इस वाली सीरीज में आवर्ती आवर्ती आ जाती है तो आवर्ती को हम इसमें F मानते हैं। तो आपने देखा होगा सूत्र में भी सिग्मा एक्स एफ यहाँ पे आवर्ती आ गई थी। समांतर माध्य को अवंछित श्रेणी के माध्यम से गणना करेंगे। तो इसके लिए हम एक उदाहरण ले लेते हैं कि निम्न समंकों में से प्रत्यक्ष व लघु रीति के माध्यम से समांतर माध्य की परिकल्पना कीजिए। तो अवंछित श्रेणी हमें कैसे पता चलता है? तो इसमें जो हमारा वर्ग अंतराल होता है वो इस प्रकार होता है, जैसे प्राप्तांक जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस और चालीस से पचास। तो जब इस प्रकार का वर्ग अंतराल होता है तो इसको हम अवांछित श्रेणी कहते हैं। तो जीरो से दस के अंतर्गत छात्रों की जो संख्या थी वो थी दस, दस से बीस के अंतर्गत बारह, ऐसे बीस से तीस के अंदर बीस, तो ये पूरी छात्रों की संख्या है। अब हमें इसके लिए एक टेबल बनाएंगे। तो खंडित श्रेणी और अवांछित श्रेणी में केवल एक ही अंतर होता है कि हम इसमें मध्य मूल्य, जिसको मिड वैल्यू कहते हैं, उसको हम इसमें शामिल करते हैं। तो इसका जो सूत्र है वो इस प्रकार है मिड वैल्यू का, L one plus L two बटे टू। एल वन मतलब होता है लोअर लिमिट, इसको हम लोअर लिमिट बोलते हैं एल वन, और इसको अपर लिमिट बोलते हैं एल टू, और इनको दो से हम भाग कर देते हैं तो हमारी संख्या मिड वैल्यू प्राप्त हो जाएगी। जैसे जीरो और दस को हमने ऐड किया तो हमारे को संख्या मिली दस, इसको दो से हम भाग करेंगे तो पांच आएगा। ऐसी दस और बीस को हम ऐड करेंगे तो कितना आएगा तीस, तीस को अगर हम दो से भाग करेंगे तो हमारी संख्या आ जाएगी पंद्रह। ऐसी पच्चीस आ जाएगी, ऐसी पैंतीस आ जाएगी, ऐसी पैंतालीस आ जाएगी। तो यहाँ पर हमें जो क्लास इंटरवल है इसको हम मिड वैल्यू में कन्वर्ट करेंगे, मिड वैल्यू हम इसकी निकालेंगे। और इसके बाद प्रत्यक्ष रीति से हम वही निकालेंगे समांतर माध्य, और लघु रीति से समांतर माध्य निकालेंगे अवांछित श्रेणी के अंतर्गत। इसमें आवर्ती F को हम आवर्ती मान लेते हैं, जो छात्रों की संख्या है वो आवर्ती कहलाएगी। तो आवर्ती हमने यहां लिख दिया दस, बारह, बीस, अठारह और दस। आवर्ती का हमारा जो टोटल है पदों की संख्या वो हो गई सत्तर। अब हम क्या करेंगे, x और f की वैल्यू निकालेंगे। तो x और f को हम जब आपस में गुणा करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमें x और f की वैल्यू प्राप्त होती रहेगी। तो पांच से हम दस को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे को पचास संख्या प्राप्त होगी। पंद्रह से बारह को करेंगे तो एक सौ अस्सी, पच्चीस से बीस को करेंगे तो पांच सौ, पैंतीस से अठारह को करेंगे तो छह सौ तीस और पैंतालीस को दस से करेंगे तो चार सौ पचास संख्या हमें प्राप्त होगी। अब हम एक्स एफ का टोटल कर लेंगे पूरा, तो इसको ये कहलाएगा सिग्मा एक्स एफ बराबर अठारह सौ दस। ये हमारा टोटल हमें संख्या प्राप्त हो गई। अब हम लघु रीति के माध्यम से भी इसको कैलकुलेट करेंगे। तो लघु रीति के अंतर्गत हम कोई भी मिड वैल्यू में से कोई भी एक संख्या बीच की ले लेंगे। तो हमने पच्चीस संख्या बीच की ले ली है।
तो यहाँ पे देखिए a is equal to twenty five और इसको हम d संख्या मान लेंगे। तो 25 में से 25 को घटाएंगे तो हमारी संख्या आएगी शून्य, 25 में से 15 को घटाएंगे तो माइनस टेन। मैंने पहले भी बताया था कि जो हमारा कल्पित माध्य से जो संख्या छोटी होगी माइनस में होगी और जो बड़ी होगी वो पॉजिटिव में होगी। इसके 25 में से 5 को घटाएंगे तो संख्या आएगी माइनस बीस। ऐसे ही 25 को 35 में से घटाएंगे तो प्लस टेन और 45 से घटाएंगे तो प्लस ट्वेंटी आएगी। अब हमें एफ डी की वैल्यू निकालनी है, फ्रीक्वेंसी इंटू डी। तो एफ और डी इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करना है। तो 10 को हमने माइनस ट्वेंटी से इंटू करा तो हमें संख्या प्राप्त होगी माइनस टू हंड्रेड। बारह को 10 से किया माइनस वन हंड्रेड ट्वेंटी, बीस को जीरो से किया तो जीरो, अठारह को 10 से किया तो एक सौ अस्सी, दस से बीस को किया तो दो सौ। इसमें फिर हम वही करेंगे, माइनस माइनस को एक तरफ जोड़ लेंगे, प्लस प्लस को हम एक तरफ जोड़ लेंगे और उनको फिर आपस में घटाएंगे तो हमें जो संख्या प्राप्त होगी वो आएगी प्लस सिक्सटी। तो ये था प्रत्यक्ष और लघु रीति का जो हमने टेबल बनाया वो था ये। अब हम इसके आधार पर गणना करते हैं। तो सबसे पहले हम प्रत्यक्ष रीति के माध्यम से गणना करेंगे। तो इसमें प्रत्यक्ष रीति का जो फॉर्मूला है वो है एक्स बार बराबर सिग्मा एक्स एफ बटे एन। तो एक्स एफ की वैल्यू हमारी है 1810 जो यहां पर आई है, ये वाली वैल्यू आई है, और 70 हमारा एन आया, पदों की संख्या आई है। 70 से हम इसको आपस में काटेंगे या भाग देंगे तो पच्चीस दशमलव आठ छह हमें संख्या प्राप्त होगी और यही हमारा समांतर माध्य कहलाएगा। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। इसके बाद हम लघु रीति के माध्यम से समांतर माध्य निकालेंगे। तो इसमें हमने ए ले लिया, ए कल्पित माध्य प्लस सिग्मा एफ डी बटे एन। तो कल्पित हमारा माध्य हमारा हो गया 25, जो यहाँ पे हमने ले रखा है 25, प्लस 60 हमारा जो एफ डी संख्या आई ये वाली 60 प्लस हमने यहाँ ले ली, और एन पदों का योग जो 70 है। अब 70 में से हम 60 को भाग देंगे तो हमें जो संख्या प्राप्त होगी वो होगी 0.86, और इसको हम 25 से प्लस करेंगे तो हमारी संख्या आ जाएगी 25.86। तो हमारा जो समांतर माध्य निकला 25.86 है। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। और यहाँ पे आप देखिए कि प्रत्यक्ष विधि से भी वही हमारा समांतर माध्य आया और लघु रीति से भी हमारा समांतर माध्य वही आया, अर्थात दोनों विधियों का प्रयोग करके हमारा जो समांतर माध्य है वो एक ही आना चाहिए। तो ये था अवांछित श्रेणी के अंतर्गत समांतर माध्य की गणना। पद विचलन रीति, यहाँ रीति भी अवंचन श्रेणी की तरह है, इसमें बस थोड़ा सा मामूली सा अंतर है। तो इस उदाहरण से हम देख लेते हैं इसको। निम्न समंकों में से प्रत्यक्ष और लघु रीति के माध्यम से हम समांतर माध्य निकालेंगे। इसमें प्राप्तांक 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40 दिया हुआ है। ऐसी छात्रों की संख्या 10, 12, 20, 18, 10 दे रखी है। तो इसको हम प्रत्यक्ष रीति के लिए हम दो कॉलम बनाएंगे और लघु रीति के लिए भी हम तीन कॉलम बनेंगे। इसमें इसमें ये कॉलम D1 ये अलग से बनेगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे प्राप्तांक में 0 से 10, 10 से 20 लिखते हैं। फिर हम मध्य मूल निकालेंगे, मिड वैल्यू L1 L2 का, इन दोनों को जोड़ के दो से भाग करके जो संख्या आएगी वो मिड वैल्यू कहलाएगी। इसके बाद छात्रों की संख्या को हम आवर्ती कहेंगे, F इसको मानेंगे। तो हमने 10, 12 यहाँ पूरी संख्या लिख दी है छात्रों की। तो जितने भी पद हैं उनको हम यहाँ पे जोड़ेंगे तो इसका जो पदों की संख्या का टोटल आएगा वो 70 आएगा। फिर हम x और f इन दो को गुणा करेंगे आपस में, तो हमें x और f की वैल्यू प्राप्त होगी। जैसे 5 को हम 10 से गुणा करेंगे तो हमें आ, क्या प्राप्त होगा, 50। ऐसी 12 से हम 15 को करेंगे तो 180 आएगा। इस प्रकार सारी संख्याओं को गुणा करके हमारे को सिग्मा एक्स एफ की वैल्यू प्राप्त होगी जो 1810 रुपये होगी। तो ये था प्रत्यक्ष रीति के लिए जो हमें संख्याएं चाहिए थी। अब हम लघु रीति के लिए भी निकाल लेते हैं। तो हमने जो कल्पित माध्य है 25 लिया है, बीचों बीच की संख्या हम ले लेते हैं, ये 25 हमने ले लिया है, इसको D मानेंगे। तो जैसी पहले भी बताया कि 25 से ऊपर को घट घटाते चले जाएंगे, 25 में से 25 घटाया शून्य आया, 25 में से 15 घटाया माइनस दस और 5 घटाया तो माइनस बीस। ऐसे यहाँ पे प्लस आ जाएगा क्योंकि 35 संख्या 25 से बड़ी है, ऐसी यहाँ पर आए। अब हम जो पद विचलन रीति है इसमें हमने D1 ले लिया है, हम इस वाली संख्याओं को और कम कर देंगे। तो हम इसमें क्या करेंगे, इन संख्याओं को 10 से भाग कर देंगे। 10 से भाग करने से क्या होगा, ये संख्या जो 20 थी ये केवल 2 रह जाएगी, तो माइनस टू हो गई या माइनस वन हो गई, जीरो का जीरो प्लस वन और प्लस टू। अब लास्ट वाली जो संख्या है एफ डी वन इसको हम निकालेंगे तो ये फ्रीक्वेंसी आवर्ती से ये वाली संख्या गुणा होगी, यहाँ से लेकर ये वाली संख्या हम आपस में गुणा करेंगे ये वाली डी वन वाली को, तो एफ इंटू डी वन हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे। तो 10 को हमने 2 से इंटू किया तो कितना आया माइनस ट्वेंटी, बारह को एक से किया तो माइनस बारह, बीस से जीरो को जीरो, अठारह को एक से किया तो अठारह और दस से दो को किया बीस। अब हम इसमें माइनस माइनस को एक तरफ जोड़ लेंगे और प्लस प्लस को एक तरफ जोड़ लेंगे। इन दोनों को फिर हम घटाएंगे आपस में तो हमें प्लस छह संख्या प्राप्त होगी। तो पद विचलन रीति में क्या होता है, जो हमारा टर्म्स होता है इनको शॉर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, दस से इसको भाग कर देते हैं डी को। तो इससे क्या होता है, ये संख्या हमारी कम आती है, छोटी आती है, जिससे हमें आगे कैलकुलेशन करने में आसानी होती है। अब हम सूत्र का प्रयोग करेंगे, पहले करेंगे प्रत्यक्ष रीति का। तो प्रत्यक्ष रीति में जो हमारा सूत्र है वही है जो पहले था, एक्स बार बराबर सिग्मा एक्स एफ बटे एन। तो इसमें जो वैल्यू आई थी 1810, ये यहाँ पे आई हुई है, और 70 हमारा एन है, इससे हमने इसको भाग किया तो पच्चीस दशमलव आठ छः हमारा समांतर माध्य यहाँ पर आ गया है। अब हम लघु रीति में देखते हैं, इसमें भी सेम है, लेकिन इसमें अंतर केवल यहाँ पर आया आई। आई जो मैंने आपको बताया था कि हमने यहाँ पे टेन से भाग किया, हमने टेन से भाग किया इस वाली संख्या को, तो यहाँ पे आई हमने लिया है और बाकी वही है एक्स कल्पित माध्य। तो कल्पित माध्य हमारा 25 है जो हमने यहाँ पे लिया था, ये देखिए 25 प्लस सिग्मा एफ डी हमारा 6 आया है, ये ये संख्या हमारी 6 आई है, और एन हमारा 70 है, इंटू टेन आएगा। यहाँ पे केवल पद विचलन रीति में इसी का अंतर आता है इंटू आई का। तो हमने 10 लिया क्योंकि हमने 10 से इसको भाग किया था। अब 25 प्लस इससे इसको काटेंगे तो टेन वन जा टेन और टेन सात आ जाएगा, और सात को हम छह से अगर भाग करेंगे तो हमारा दशमलव आठ छः आएगा। तो दशमलव आठ छः को पच्चीस से हम जब ऐड करेंगे, जोड़ेंगे, तो पच्चीस दशमलव आठ छः हमारा मीन समांतर माध्य आएगा। तो आप देख रहे हैं कि प्रत्यक्ष विधि और लघु रीति दोनों से हमारा जो समांतर माध्य है वो बराबर आया पच्चीस दशमलव आठ छः। तो ये था पद विचलन रीति। अर्थशास्त्र विषय को और अच्छे से समझने के लिए आपको economics virtual classes YouTube channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं।